तो बेसिकली आज की हमारी इस क्लास में हम बातचीत करने जा रहे हैं एरे फॉर्मूला के बारे में। एरे फॉर्मूले के हम थर्ड पार्ट data स्टोरेज के बारे में बात करेंगे। जैसे कि मेरे पास यहाँ पे आईडी है, आईडी में मैंने यहाँ पे कुछ दे दिया कि twenty five sixty two, sorry यहाँ पे one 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 two two three three इस तरह से। अब यहाँ पे क्या है कि मेरे किसी अलग जगह पे, जैसे कि मैंने यहाँ पे आईडी और नेम यहाँ पे दिया हुआ है, नहीं तो यहाँ अगर वन वन है इसका मतलब है कि दिल्ली है, अगर टू टू है मतलब मुंबई है, और थ्री थ्री है इसका मतलब है कि कोलकाता है। ठीक है, तो यहाँ मैं वी लुकअप लगाना चाहता हूँ, हालाँकि इफ भी लगाऊँगा लेकिन बहुत बड़ा data है इसलिए इफ लगा के वी लुकअप लगा रहा हूँ। मान लीजिए तो तीन ही है, हो सकता है वो तीस हो। वी लुकअप में मैंने इसको सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद टेबल एरे अपने टेबल को सिलेक्ट करेंगे। पर प्रॉब्लम ये है कि मैं data किसी सीट पे नहीं रखना चाहता हूँ, समझ गए? मैं चाहता हूँ ये जो data है ना ये वी लुकअप के अंदर ही चला जाए, हमें किसी सेल पे इसे स्पेशली नहीं रखना है। तो कैसे करेंगे? तो उसके लिए हम लेंगे वी लुकअप, वी लुकअप में इसको लेंगे। अब हम यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट के अंदर में data को स्टोर करेंगे। आप लिखें वन वन कॉमा, क्योंकि कॉमा होता है जैसे कॉलम है तो कॉलम की जगह पे कॉमा आएगा, दिल्ली। अब रो टू टू रो में है तो रो के लिए सेमी कॉलन आएगा, टू टू क्लास यहाँ पे मुंबई, ठीक है। फिर सेमी कॉलन थ्री थ्री कोलकाता, यहाँ पे फिर टू कर देते हैं comma zero, press enter, okay. लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अगर बड़ा data हो, समझ में आया कि नहीं आप लोगों को सर महेंद्र जी,
टू।
समझ में आया कि नहीं आपको सर? ये
सर नहीं टू सर हम यहाँ पे ए तो समझ में आ रहा है सर टू यहाँ पे जीरो तो हम समझ रहे हैं कि वो रिजल्ट के लिए दे रहे हैं और टू क्यों दे रहे हैं?
तो कहने का मतलब है कि ये जो data अंदर डला है तो इसकी इसलिए टेबल फॉर्मेट में डला है ना, जिसमें दो एक तीन रो है दो कॉलम है, तो किस कॉलम का data चाहिए तो देना पड़ेगा ना आपको भी लुकअप में, कॉलम इंडेक्स नंबर।
समझे कि नहीं?
सर जी सर जी सर जी सर।
तो इसने क्या किया बैकएंड में, मतलब कि Excel के बैकएंड में दो रो, तीन रो एंड दो कॉलम बताया। तीन मतलब कि जो आपके सेमी कॉलम है उसने रो का पार्टीशन दे दिया और जिसमें कॉमा है उसने कॉलम का पार्टीशन दे दिया। तो वीलुकअप को तो टेबल फॉर्मेट में चाहिए ना, तो हमने एरे के अंदर टेबल फॉर्मेट में data को सेव कर दिया।
जी
अब वीलुकअप को तो बताना पड़ेगा ना कौन से कॉलम का data चाहिए, तो हमने बता दिया कि हमें दूसरे नंबर कॉलम का data चाहिए। अब क्वेश्चन आता है कि मैं इतना लंबा इसके अंदर नहीं लिखना चाहता हूँ, तो हम क्या करेंगे कि इसको लेंगे, इसको कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद हम चले जाएँगे फॉर्मूला बार के अंदर, इसमें आता है डिफाइन नेम। डिफाइन नेम में आऊँगा और यहाँ पे मान लीजिए मैंने लिया data, और जो कर्ली ब्रैकेट में लिखा हुआ था ना वो चीज मैं यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, देन ओके। अब मैं यहाँ वी लुकअप लगाऊँगा, इसको सिलेक्ट करूँगा और data और यहाँ पे कॉमा टू कॉमा जीरो कर दिया सर लुकअप, समझ में आया कि नहीं सर?
जी सर जी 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 आया सर।
अब क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि ये तो जो छोटा है, हमने नेम मैनेजर की मान लीजिए नेम मैनेजर में जाके लिखा, लेकिन कल के डेट में मेरे नाम बढ़ सकते हैं ना, तब क्या करेंगे? क्या इस तरह से मैनुअली लिखना पॉसिबल होगा? चलिए हम एक काम करते हैं, यहाँ पे वन जैन बारह कर देते हैं इस तरह से, ठीक है। अब इसको कैसे करें भाई, मुझे हर महीने लिखना पड़ेगा, लंबा हो जाएगा ना सर। तो एक फॉर्मूला होता है मेक एरे का। अगर इसमें आते हैं, आ, नहीं नहीं array text, array to text, माफ कीजिए, मेक एरे तो अलग हो गया, एरे टू टेक्स्ट। इसमें हम अपने data को यहाँ पे ले लेते हैं और यहाँ फॉर्मेट के अंदर में हम जीरो दे देते हैं, तो क्या होगा, इस तरह से आता है। लेकिन जीरो नहीं देना है हमें, हमें तो इन्वर्टर कॉमा भी चाहिए ना, तो इसको कर देते हैं मैं यहाँ पे वन, ठीक है। तो आप देखेंगे ये यहाँ पे थोड़ा बड़ा, अगर बड़ा करता हूँ कॉलम तो सारे नेम को, सारे मंथ को जैसे हमें एरे फॉर्मेट में चाहिए ऐसा उन्होंने कर दिया। अब इसको डिफाइन नेम में जाना है और यहाँ पे मैं कर देता हूँ एम एम, और यहाँ हम अपने data को कर देते हैं पेस्ट, सॉरी इसको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट एज ए वैल्यू कर दीजिए।
और फिर इससे ऊपर करके इसके data कॉपी कर लीजिए, या किसी वर्ड में या पावर पॉइंट में ले जाइए। फिर डिफाइन नेम में डिफाइन नेम एम एम और यहाँ इक्वल के साथ उसको पेस्ट करके ओके कर दीजिए। अब मैं कहीं भी फॉर्मूला मुझे लगाना होगा, जैसे कि मान लीजिए मैं वन देता हूँ तो मंथ आना चाहिए, तो यहाँ पे वी लुकअप इसको सेलेक्ट किया और हमने एम एम को सेलेक्ट किया एंड कॉमा टू कॉमा जीरो। ठीक है सर, आ गया जैन। अब बोलेंगे सर मेरे पास लेटेस्ट सेक्शन नहीं है जिसके अंदर मुझे एरे टू टेक्स्ट का फॉर्मूला अवेलेबल नहीं है, तब मैं अपने इस data को इस फॉर्मेट में कैसे लाऊं? क्या सबके पास तो office 2021 या office 365 तो होगा नहीं। यहाँ मेरी मदद करेगा एम एस वर्ड। कौन मदद करेगा? एम एस वर्ड। ठीक है, और यहाँ पे हम एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट लेते हैं और यहाँ पेस्ट स्पेशल करेंगे और इसमें लेंगे अनफॉर्मेट टेक्स्ट। फिर इस पूरे को सिलेक्ट करके रिप्लेस दिख रहा होगा या कंट्रोल एच भी कर दें और इसके मोड में चले जाए। तो अब क्या है कि वन और जैन या टू या फाइव के बीच का स्पेस है, इसको टैब कहा जाता है। तो स्पेशल में आइए और यहाँ पे टैब करेक्टर सेलेक्ट कर लीजिए और टैब करेक्टर को मुझे करना है किसमें, कॉमा में, और मैंने कर दिया रिप्लेस, हो गया कॉमा। अब मुझे जैन और टू या फाइव और थ्री के बीच का जो स्पेस है वो है हमारा पैराग्राफ, और पैराग्राफ मार्क को हमें क्या करना है, सेमीकॉलन। ठीक है सर,
जी।
ओके। अब इसको कॉपी करके हम ले आते हैं वर्ड। अब एक चीज मिसिंग है इसमें, क्या मिसिंग है सर? इसमें एक चीज मिसिंग है, इन्वर्टेड कॉमा जैन फाइव के अंदर है ना, तो इन्वर्टेड कॉमा को आप वर्ड पे मत दीजिए, Excel पे आइए और यहाँ हमने सिंपल सिंपल सा बोला यहाँ पे मैं आ, कि जो कॉमा है वो रिप्लेस हो जाए कॉमा और स्टार्टिंग इन्वर्टेड कॉमा, रिप्लेस कीजिए, हो गया। फिर यहाँ मैंने सेमी कॉलन को दिया और यहाँ पे बोला कि semi colon closing inverted comma and semi colon.
हो गया सर? बस लास्ट में जो ये सेमीकोलन लगा है फालतू है, इसके जगह पे आप कर्ली ब्रैकेट लगा दीजिए। अब इसको उठा के डाल दीजिए अपने इसमें, समझे? क्लियर सर?
हाँ सर, क्लियर है सर।
अब इसमें ये भी है, जैसे मैंने यहाँ पे अगर इक्वल करके data प्रेस करके एंटर मार दिया तो देखिए पूरा data आ जाएगा, या इक्वल करके मैंने एम एम कर दिया और एंटर मार दिया तो एम एम आ आ गया ना सर? तो एरे के तीनों पार्ट को हमने बात कर ली, हमने डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में जान लिया, हमने कैलकुलेशन के बारे में कल जाना, और हमने data स्टोरेज के बारे में आज जाना। ठीक है, तो तीनों चीज समझ में आ गया होगा।
प्रैक्टिस करेंगे।
अब जो है इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करें। कल एरे की लास्ट क्लास होगी जिसमें हम कुछ एरे के कुछ छोटे एग्जाम्पल और कुछ बड़े एग्जाम्पल देंगे।